राम नाम के भज के प्राणी जीवन सफल बनावा। मर्यादा पुरुषोत्तम के छवि आपन हृदय बसावा। राम कथा सुन राम कथा, राम
राम कथा सुन राम कथा, राम कथा सुन राम कथा, राम कथा सुन राम कथा, राम कथा सुन राम कथा।
राम राम कथा।
आज के राम कथा में रोलोक के स्वागत बा। श्री राम जय राम जय जय राम। रोलोक की इस राम कथा में पिछला सप्ताह सुनावल गई रहे कि गोस्वामी जी जब कथा लिखत रही तो कामदेव के प्रभाव देख के दुखी हो गई। धरी न काहो धीर सबके मन मन से झरे। और हनुमान जी महाराज लिखनी कि जे राखे रघुवीर ते रेत ही काल महो। भगवान जेकर रक्षा करेलन वो संसार के हर परिस्थिति में बच जाला। कामदेव के प्रभाव भइल, सारा सृष्टि में काम के प्रभाव हो गइल, बाकी भोलेनाथ पर काम के प्रभाव ना भइल। गोस्वामी जी लिखतनी,
सकल कला करी कोटि विधि, हार उसेन समेत, चली न चल समाधि शिव,
कोपे
कोपेउ हृदय निके।
सकल कला करी कोटि विधि, करोड़ों प्रकार से अपन काम कला कामदेव शिव जी के ऊपर डाले की कोशिश कैलक, बाकी ओकर कोनो प्रभाव शंकर भगवान पर ना पड़ल। फिर हार के अपना निसंग में से एगो तरकस में से तीर निकललक, जोना तीर पर मछली के निशान बनल रहे और आम का गाछ का पीछे से लुका के भगवान भोलेनाथ के हृदय पर वो कामवान के प्रभाव कैलक। बाबा जी लिखतनी,
सौरभ पल्लव मदनो बिलोका,
सौरभ पल्लभ मदनो बिलोका,
भयवो कोप कंपेउ त्रिलोका। सौरभ पल्लव तब शिवती सर नयन उघारा, चितवत काम भयउ जरि छारा।
चितवत काम भयउ जरि छारा।
सौरभ पल्लव।
सौरभ पल्लव मदन बिलोका। आम के गाछ का पीछे से कामदेव प्रहार कैलक, अपन बाण चलैलस। जैसे ही बाण हृदय में लागल, भगवान शिव जी अपन तीसरा आंख खोलनी। तीसर आंख खोलते ही कामदेव जल के भस्म हो गए। सारे दुनिया में हाहाकार मच गए। लोग कहेला कि भगवान शिव जी आपन तीसरा आंख खोलनी तो कामदेव जल के भस्म हो गई, और हमनी आपन आंख खोलेनी तो कामना और बढ़ जाला। सच्चाई ये बा कि शंकर भगवान तीसरा आंख खोले रही। सब जन साधारण आदमी दुइये गो आंख खोलेला, उनकर दोनों आंख बंद रहे, तीसरा आंख खुलल रहे। ये दोनों आंख बड़ा ही प्रतीकात्मक बा। एगो आंख के राग कहल जाला, एगो आंख के द्वेष कहल जाला। संसार के हमनी सब लोग दुए नजर से, दुए दृष्टि से देखे नहीं, चाहे तो राग के दृष्टि से और चाहे तो द्वेष के दृष्टि से, चाहे तो केहू आपन होला और चाहे तो पराया होला। ये बीच के कोनो उपाय जन साधारण आदमी में ना होला। बीच की आंख ओकरा के कहाला तीसरा नेत्र। तीसरा नेत्र के मतलब होला विवेक की आंख। साधारण बुद्धि से ऊपर उठ के विवेक की दृष्टि मिल जाओ, यह तीसरा आंख है। मधु कैटभ के कहानी रउआ लोग सुन ले होके कि कान से दो राक्षस पैदा भइल लोग, वो लोग के नाम रहे मधु कैटभ, जकर वध दुर्गा माई कैनी। रउआ सोची कान से कहीं राक्षस पैदा होला? कान से यह दोनों पैदा होला सन, राग और द्वेष। केहू के बारे में खूब बड़ाई सुन ली, खूब प्रशंसा सुन ली तो ओकरा प्रति लगाव हो जाला, ओकरा से प्रेम हो जाला। आ केहू के बारे में बहुत शिकायत सुन ली, बहुत निंदा सुन ली तो ओकरा से द्वेष और दुराव हो जाला। ये दोनों मधु कैटभ हुआ सन, जोन कान से पैदा होला सन और मारे खातिर शक्ति के अवतरण होके के पड़ेला। भगवान महादेव तीसरा आंख खोलनी, कामदेव जल के भस्म हो गईल।
गोस्वामी जी ओकर वर्णन करतनी।
हाहाकार भयहु जग भारी।
हाहाकार भयउ जग भारी।
डर पे सुर भय असुर सुखारी। हाहाकार समुझी काम सुख सोचहि भोगी। भय अकंटक साधक जोगी। हाहाकार।
हाहाकार मच गई सारा सृष्टि में। जोगी लोग अकंटक हो गए, असुर सब डरा गए सन कि अगर कामदेव जर गए तो शंकर भगवान के भीतर कामना के जगाई, ना कामना जागी तो विवाह कैसे हुई। यही डर से कि हमनी के मालिक तारकासुर के वध कैसे हुई, सब असुर डरा गएलन। एगो छोट विराम लिया था, फिर कथा चालू रही। श्री राम जय राम जय जय राम,
राम कथा सुन राम कथा।
श्री राम जय राम जय जय राम। जोगी लोग अकंटक हो गए, राक्षस लोग दुखी हो गए, संसार की स्थिति बड़ा विचित्र हो गई। गोस्वामी जी को छंद के माध्यम से करके वर्णन करता नहीं।
जोगी अकंटक भय पतिगति सुनत रति मूर्छित भय। रोदति बदति बहु भांति करुणा करति शंकर पहि गही।
जोगी अकंटक भय पतिगति सुनत रति मूर्छित भय। रोदति बढ़ति बहु भांति करुणा करति शंकर पहि गई।
अति प्रेम करि बिनती विविधि विधि जोरि कर सन्मुख रहे। प्रभु आशुतोष कृपाल शिव अबला निरखि बोले सही।
अति प्रेम करि बिनती विविधि विधि जोरि कर सन्मुख रही।
प्रभु आशुतोष कृपाल शिव अबला निरखि बोले सही। अबला निरखि बोले सही। अबला निरखि बोले सही।
जोगी लोग अकंटक हो गए, उनकर बाधा सब दूर हो गई, सब कामना खत्म होखे लागल कामदेव के मरला से।
पति के गति देख के उनकर पत्नी मेहरारू रति बड़ा दुखी हो गई कि हमरा पति के शंकर भगवान मार देनी। केहूँ रोवत गावत शिव जी के लगे गईली, जाके कहता रही कि बाबा रोआ हमरा पति देव के मार देनी, हमरा के काहे छोड़ देनी, हमरो के मार दी, न तो हमारे पति जैसन रलन है वैसन कर दी। शंकर भगवान समझैनी कि रति तहार पति देव सर्वव्यापी हो गइल बाड़न, एगो शरीर में से निकल के अब सब जगह व्याप्त बाड़े, तो ऐसी चिंता मत कर। रति रोए लगली कि बाबा हमार जैसन पति रले हैं वैसने पति चाहिए। तो शंकर भगवान आश्वासन देनी कि तहार पति मिल जाई है शरीर के रूप में। कब? जब
जदो वंश कृष्ण अवतारा,
जब जदुवंश कृष्ण अवतारा,
होई हरन महामहि भारा।
होई हरन महामही भारा।
जब जदु वंश
कृष्ण तनया हो यही पति तोरा,
बचनु अन्यथा होई न मोरा।
बचनो अन्यथा होई न मोरा।
जब जदु वंश।
शंकर भगवान रति के समझावता नहीं कि हे रति, कि जब जदुवंश में भगवान के अवतार हुई तो भगवान कृष्ण के पुत्र के रूप में तहार पति पैदा हुई है, हमार वचन व्यर्थ न जाई, झूठ ना होई। कई लोग यहाँ प्रश्न उठावेला कि शंकर भगवान कामदेव के तो मार देनी, बाकी रति के काहे छोड़ देनी? कामदेव के पत्नी रति कोनो कम खतरनाक थोड़े होई। सच बात तो ये बा कि रति के अर्थ समझे के चाहिए। रति के मतलब का होला? रति के अर्थ होला लगाव, रति के अर्थ होला आकर्षण, रति के अर्थ होला झुकाव, रति के अर्थ होला प्रेम, रति के अर्थ होला भक्ति।
बिना रति के भक्तन के भक्ति भी नहीं हो सकत। तभी तो तुलसीदास जी लिखले बानी कि बाल विनय सुनी करी कृपा राम चरण रति देहो। ये बालक के विनती सुन के भगवान रुआ अपना चरण में हमरा के रति दी। भरत जी भी कहतनी कि धर्म न अर्थ न काम रुचि, गति न चहो निर्वाण। धर्म ना चाही हमरा, अर्थ ना चाही हमरा, मुक्ति बना चाही, तो का चाही? राम जी के चरण में रति चाहिए। राम जी के चरण में हमार लगाव होखो, हमार भक्ति होखो। रति के खातिर जब नवधा भक्ति के उपदेश भगवान जी सबरी के देता नहीं, तो मैं कहले बानी कि प्रथम भगति संतन कर संगा, दूसरी रति मम कथा प्रसंगा। पहला भक्ति का है नौ भक्ति में से? प्रथम भक्ति संतन कर संगा, पहली भक्ति है साधु संत के संग करल, इहो एगो अपने आप में भक्ति बा। और दोसर भक्ति है भगवान के कथा में रति, भगवान के कथा में लगाव, इहो भक्ति है। रति के बिना भक्तन के भक्ति भी ना हो सकेला। क्यों कभी लिखले कि रति बिनु राज रति बिनु पाठ रति बिनु मानस लागत फीको। रति बिनु राज रति बिनु पाठ रति बिनु मानस लागत फीको। रति बिनु साधु रति बिनु संत रति बिनु जोग न होए जति को। कहे गंग कवि सुनु साह अकबर, रति बिनु मानव एक रति को। रति के भगवान जी समझा देनी भोलेनाथ कि तहार पति मिल गई है। जब कृष्ण भगवान के रूप में नारायण के अवतार हुई तो उनका पुत्र के रूप में तहार पति मिली है। अब देवता लोग परेशान हो गए कि कामदेव मर गए, शंकर भगवान के समाधि अब कैसे टूटी। एकर वर्णन आगे हुई। एगो विराम थोड़ा छोटा सा लिया था। श्री राम जय राम जय जय राम।
राम कथा सुन राम कथा।
श्री राम जय राम जय जय राम। कामदेव के मर गईला के बाद सब देवता लोग हैरान हो गई कि अब कैसे भोलेनाथ की समाधि खुली, कैसे ब्याह हुई और कैसे तारकासुर मरी। सब देवता बहुत दुखी रहे लोग। ब्रह्मा जी का लगे गई लोग, जाके वहां गईला के बाद विनती कैलक लोग, रोवा कुछ उपाय करी कि समाधि टूट जाओ शिव जी के। ब्रह्मा जी कहने कि बेकार में तनी कामदेव के भेजला है, बेचारा के मरवा दिला लोग। भगवान तो इतना भोला भाला बानी शिव जी कि तहनियों कहता स्तुति करता उनका से समझाता तो वहां का मान जाती। अब से यह उपाय करा, भोलेनाथ के तहनिए मनाओ।
तो सब देवता लोग साथ में ऋषि मुनि के लेके स्तुति पाठ करे लगल लोग, भोलेनाथ के मनावे लगल लोग।
तू भोला भाला शंभो, तू भोला भाला शंभो, भस्मी
रमावे वाला,
तू भोला भाला शंभो, भस्मी रमावे वाला।
तू भोला भाला शंभो, भस्मी रमावे वाला।
शंभो, तू भोला भाला शंभो, भस्मी रमावे वाला।
भस्मी रमावे वाला।
हे नाथ भक्त जन के, हे नाथ भक्त जन के, संकट
जय हो। मिटावे वाला।
हे नाथ भक्त जन के, संकट मिटावे वाला।
तू भोले भाला शंभो।
तू अमृत सहित सब
संपत्ति बांट देला।
तू अमृत सहित सब संपत्ति बांट देला।
औघड़ उदार दानी रहेला हाथ खाली।
औघड़ उदार दानी रहेला हाथ खाली।
रहेला हाथ खाली।
जगहित स्वयं गरल ही,
जनहित स्वयं गरल ही,
मुँह से लगावे वाला।
जनहित स्वयं गरल ही, मुँह से लगावे वाला।
तू भोला भाला शंभो,
भस्मी रमावे वाला। तू भोले भाला शंभो, भस्मी रमावे वाला। भस्मी रमावे वाला, भस्मी रमावे वाला।
भोलेनाथ के स्तुति कैलन जा सब देवता लोग मिलके। भगवान शिव जी आश्वासन देनी कि निश्चिंत रह लो, हम ब्याह करब, तारकासुर के वध होई। फिर से सप्तऋषि लोग गैल पार्वती जी के लगे भगवान भोलेनाथ भेजनी कि हे सप्तर्षि जाई पार्वती जी से कही कि अब तपस्या छोड़ दे, इस ब्याह के तैयारी करस। फिर से लोग गइल जाके तनिसा मनोरंजन खातिर कहे लागल लोग कि हे पार्वती, शंकर भगवान तो कामदेव के मार देने, अब ब्याह कैसे होई? तो पार्वती जी कहतनी, गोस्वामी जी लिखले बानी,
तुम्हारे जान काम अब जारा, तुम्हारे
जान काम अब जारा,
अब लगी शंभो रहे सविकारा।
अब लगी शंभो रहे सविकारा।
तुम्हारे जान हमरे जान सदा शिव जोगी।
हमरे जान सदा शिव जोगी।
अज अनबद्ध अकाम अभोगी।
अज अनबद्ध अकाम अभोगी।
तुम्हारे जाना।
सप्तर्षि लोग कहलस कि पार्वती जी कामदेव मर गई, अब कैसे ब्याह होई? कामना के बिना ब्याह होला रहा। तो पार्वती जी कहनी कि तुमरे जान काम अब जा रहा। रिवर लोग की दृष्टि में काम के अब मरले बानी भगवान जी, शंकर भगवान अभी काम के जरनी है। तुमरे जान काम अब जा रहा, अब लगी शंभु रहे सभी कारा। अभी तक कामी रनी है शंकर भगवान, अभी तक विकार से भरल रनी है। हमरे जान सदा शिव जोगी, हमरा दृष्टि में तो शंकर भगवान हमेशा जोगी बानी। अज अनबद्ध अकाम अभोगी, अजन्मा अकाम कामना रहित और अभोगी। आज की कथा यही जा विश्राम ली। कोनो मन में प्रश्न जिज्ञासा हुई तो जरूर भेजी, जो स्क्रीन पर नंबर चल रहा बा और जो ईमेल आईडी बा। आज के समापन हमने भगवान के कीर्तन के साथ कल जाई। आई साथ में प्रेम से भगवान के नाम लेवल जाओ।
मधुर मधुर
मधुर नाम सीताराम सीताराम,
मधुर मधुर नाम सीताराम सीताराम।
मधुर मधुर नाम
राम सीताराम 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 जय सीताराम।
सीताराम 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 जय सीताराम।
हरि बोल। मधुर मधुर बोल सीताराम सीताराम।
मधुर मधुर नाम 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 सीताराम सीताराम।